Hello friends, welcome to Surjeet biologytricks biology made easier. आज हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट larvae को याद करने की बहुत ही आसान से trick के बारे में, जो कि यूजफुल है हमारे मेडिकल एंट्रेंस एग्जामिनेशंस के लिए। तो आइए पढ़ते हैं। आइए सबसे पहले बात करते हैं प्रोटोजोआ की। तो प्रोटोजोआ में कोई larva नहीं होता, लिख लेंगे प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ इसमें नो larva, कोई larva नहीं होता, ठीक है। फिर दूसरा आता है दोस्तों Porifera. Porifera होते हैं पोर बेरिंग एनिमल्स। तो Porifera, Porifera में दो larva पाए जाते हैं। पहला है ल्यूकोसोलोनिया, ल्यूकोसोलोनिया, दूसरा है, पहला है larva of Leucosolenia, larva of Leucosolenia, दूसरा है larva ऑफ स्पंज, ठीक है ना। तो इनका larva क्या, larva ऑफ ल्यूकोसोलोनिया क्या कहलाता है? Parenchyma larva, parenchyma, parenchyma larva होता है। और इसका होता है एम्फीब्लास्टुला larva, एम्फीब्लास्टुला larva, ठीक है। तो इनको याद कैसे करेंगे? इसको याद करने का तरीका क्या है? पहला तरीका क्या है, लखनऊ में स्कूल है, लखनऊ पब्लिक स्कूल एलपीएस आ, ठीक है। पहला तरीका हो जाएगा एलपीएस आ। एलपीएस मतलब क्या होता है? larva ऑफ ल्यूकोसोलोनिया, ल्यूकोसोलेनिया हो जाएगा पहला। दूसरा हो जाएगा स्पंज, ठीक है। पहला larva क्या हो जाएगा? पैरेन्काइमुला। तो पैरेन्काइमुला याद कर लेंगे, पैरेन्काइमुला। दूसरा ए से एम्फीब्लास्टुला। अगर ये नहीं समझ में आ रहा तो एक और तरीका मेरे पास है। अगर पिछला तरीका समझ में नहीं आ रहा तो ये दूसरा तरीका है, ये भी बहुत आसान है। देखिए इसको कैसे याद करेंगे। एक मुल्ला जी थे जो तुला लेकर के जा रहे थे, तराजू लेकर के जा रहे थे, तो किसी ने कहा ले मुल्ला एसपी तुला, तो कैसे लिखेंगे? ले मुल्ला एसपी तुला, ले मुला एसपी तुला। ये भी आपको बहुत ही यूज इजीली याद करा देगा। ले से क्या हो जाएगा? ल्यूकोसोलोनिया, मुला मतलब पैरेन्काइमुला, फिर एसपी मतलब स्पॉन्जेस, तुला मतलब एम्फीब्लास्टुला।
ठीक है ना, तो ये हो गए Porifera के लार्वे। आइए दोस्तों बात करते हैं phylum Coelentrata के larva की। तो बात करते हैं सीलेंट्रेटा, ठीक है ना, सीलेंट्रॉन कैविटी पाई जाती है इनमें। तो इनमें larva पाया जाता है, पहली बात किसमें पाया जाता है? ओबेलिया में, दूसरा ऑरेलिया में। तो पहला लिख लेंगे larva Of Obelia, दूसरा हो जाएगा larva of Aurelia, larva of Aurelia, ठीक है। इन दोनों के कॉमन नेम्स भी हैं, तो कॉमन नेम लिख लेंगे। ओबेलिया को बोलते हैं sea anemone, sea anemone, anemone, ठीक है। और ऑरेलिया को बोलते हैं जेली फिश, क्या बोलते हैं? जेली फिश। अब बात करते हैं इन दोनों के larva का। ओबेलिया का larva होता है प्लेनुला और ऑरेलिया का larva होता है एफायरा। अब बारी आती है trick याद करने की। तो सबसे पहली trick है ओ पी ए ई। क्या है? ओ पी ए ई। इसका मतलब क्या होता है? ओ से हो जाएगा ओबीलिया, पी से हो जाएगा प्लैनुला, ए से हो जाएगा ऑरीलिया और ई से हो जाएगा एफायरा, एफायरा, जो कि हिंदी में हो जाएगा उपाय, उपाय, ठीक है दोस्तों। अगर पुरानी trick समझ में नहीं आई तो दूसरी trick है दोस्तों, ओबे सी प्लान और जेलीफेरा। ओबे, ओबे, ओबे सी प्लान, सी प्लान और जेलीफेरा, जेलीफेरा। तो इसे डिकोड कैसे करेंगे? ओबे सी प्लान और जेलीफेरा। ओबे मतलब होता है ओबेलिया, सी मतलब होता है सी एनिमोन, प्लान मतलब होता है प्लानुला, प्लानुला larva. फिर आगे बात करते हैं और से क्या मतलब होता है? और से होता है ऑरेलिया, जेली होता है जेली फिश, सब जानते हैं जेली फिश। फेरा होता है एफायरा, फेरा एफायरा लगभग सिमिलर लग रहा है, राइमिंग लग रहा है, तो फेरा एफायरा। ये थी सिंपल सी trick larva और Coelentrata याद करने की। अगला phylum है दोस्तों टीनोफोरा।
टीनोफोरा, इसमें एक ही लार-, larva पाया जाता है, सीडीपिड। क्या कहते हैं? सीडीपिड, सीडीपिड कहते हैं इसको। इसको कैसे याद करेंगे? तीनों पिद्दी। क्या याद करेंगे? तीनों पिद्दी। तीनों पिद्दी मतलब तीनों से हो जाएगा टीनोफोरा और पिद्दी मतलब हो जाएगा सीडीपिड। ये था हमारा टीनोफोरा का larva. में सबसे पहले देखेंगे प्लेटी हेलमिन्थ्स में कौन-कौन से लार्वे हैं, तो बात करते हैं प्लेटी हेलमिन्थ्स, प्लेटी हेलमिन्थीस, ठीक है ना। तो इसमें सबसे पहले आता है फैसियोला, जिसे बोलते हैं लीवर फ्लूक। पहले आता है फैसियोला, फैसियोला, इसको बोलते हैं लीवर फ्लूक, लीवर फ्लूक। इसमें बहुत सारी स्टेजेस होती हैं, बहुत सारे लार्वे होते हैं, ठीक है ना। तो उनको याद करने का तरीका मैंने बनाया है एम एस आर सी एम। पहला क्या है? M S R C M. R C M नाम की कंपनी थी जिसमें एम एस रहा करते थे, ठीक है ना। आर सी एम कंपनी में एम एस रहा करते थे। एम एस मतलब डॉक्टर, एम बी बी एस के बाद एम एस, तो M S R C M. M से क्या हो जाएगा? मिरासीडियम, मिरासीडियम। एस से हो जाएगा स्पोरोसिस्ट, स्पोरोसिस्ट। आर से हो जाएगा रेडिया, रेडिया। सी से हो जाएगा सर्केरिया और एम से हो जाएगा मेटासर्केरिया, मेटासर्केरिया। अगर हिंदी में इसे याद करेंगे तो एक तरीका और है जो मुझे बहुत ही पसंद है। क्या है? मुलायम सिंह राठौर, मुलायम सिंह राठौर, राठौर सरक मिटे, सरक कर मतलब फिसल कर मर गए, मिटे, तो क्या हो जाएगा? मीठा, मुलायम सिंह राठौर सरक मिटे, मिरासीडियम, स्पोरोसिस्ट, रेडिया, सर्केरिया और मेटासर्केरिया। तो ये हो गए सारे के सारे लार्वे फैसियोला लीवर फ्लूक के। दूसरा है दोस्तों, दूसरा है टीनिया, जिसे बोलते हैं टेप वर्म, ठीक है, इसका larva तरीका क्या है? ओ एच सी बी। पहला अंग्रेजी में याद कर लेते हैं, O H C B. O से क्या हो जाता है? ऑन्कोस्फोर, ऑन्कोस्फेयर। एच से क्या होता है? हेक्साकैंथ, हेक्साकैंथ, हेक्सा मतलब सिक्स, इसके सिक्स नुकीले नुकीले वो निकले होते हैं कांटे टाइप स्ट्रक्चर, उसको बोलते हैं हेक्साकैंथ larva. फिर उसके बाद में क्या आता है? सिस्टी सर्कस, इसको बोलते हैं ब्लैडर वर्म। अब इंग्लिश की trick हो गई, हिंदी में कैसे याद करेंगे? मतलब ऑन्कोस्फेयर का दूसरा नाम हेक्साकैंथ और सिस्टी सर्कस का दूसरा नाम ब्लैडर वर्म। इसे याद कैसे करेंगे? ओम साई सिक्स बॉल, ओम साई इस बॉल पर सिक्स रन मिल जाए तो ओम साई, ओम साई सिक्स बॉल, सिक्स बॉल्स। इसका मतलब क्या हो गया? ओम मतलब क्या हो गया? ऑन्कोस्फेयर, ऑन्कोस्फेयर। सिक्स मतलब हेक्साकैंथ, साई मतलब क्या हो जाएगा? सिस्टी सर्कस, और बॉल मतलब ब्लैडर वर्म। अगर ये भी समझ में नहीं आई तो एक और तरीका देख लें, अंकल कांत, अंकल कांत, कृष्णकांत, शशिकांत, जो भी याद कर लें। अंकल कांत सर्कस में, सर्कस में बॉल खेलते थे, बॉल खेलते थे, ऐसे याद कर लेंगे तो अंकल कांत सर्फ, सर्कस में बॉल खेलते हैं या बॉल खेलते थे, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? अंकल मतलब ऑन्कोस्फेयर, कांत मतलब हेक्साकैंथ, सर्कस मतलब सिस्टी सर्कस, में का कोई मतलब नहीं, बॉल का मतलब होता है ब्लैडर वर्ड, ब्लैडर वर्म, खेलते थे का कोई मतलब नहीं, ठीक है। तीसरा है दोस्तों प्लेटीहेलमिन्थ्स में साइकोस्टोमा, साइकोस्टोमा, इसका larva होता है सर्केरिया, ठीक है, तो क्या हो जाएगा? साई सरक, साई सरक। तो ये हो गए हमारे प्लेटी हेलमिन्थ्स के सारे के सारे लार्वे। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आए होंगे। दोस्तों आइए बात करते हैं Aschelminthes के larva को याद करने की trick के बारे में। तो बात करते हैं Aschelminthes की। इसमें पहला है एस्केरिस, एस्केरिस, और दूसरा है इसमें वुचरेरिया ब्रैंकोफ्टाई, वुचरेरिया। एस्केरिस के larva होता है दोस्तों रैबडिटीफॉर्म, रैबडिटीफॉर्म ये होता है अंडे के अंदर, तो लिख देंगे इनसाइड एग, इनसाइड एग अंडे के अंदर होता है। दूसरा वुचरेरिया का होता है माइक्रोफाइलेरिया larva, माइक्रोफाइलेरिया larva. अब बात करते हैं याद कैसे करेंगे। तो पहला तरीका तो है इनका आराम। क्या है? आराम। आराम कैसे करते हैं? आराम ऐसे करते हैं, आराम। इंग्लिश में कैसे लिखेंगे? ए आर डब्ल्यू एम, आराम। डिकोड कैसे करेंगे? ए से हो जाएगा हमारा एस कैरिस, आर से हो जाएगा रैबडिटीफॉर्म, डब्ल्यू से हो जाएगा वुचरेरिया और एम से हो जाएगा माइक्रोफाइलेरिया। अगर आपको ये पसंद नहीं है तो मैंने हिंदी में एक और बनाया है, ऐसे रब बेचारे में फाइलेरिया, मतलब एक बेचारे को आदमी देखता है उसमें फाइलेरिया होता है तो कहते हैं भगवान इस बेचारे को क्यों फाइलेरिया दे दिया। तो कैसे लिखते हैं? ऐसे रब, ऐसे रब मतलब भगवान, ऐसे रब बेचारे में फाइलेरिया, बेचारे में फाइलेरिया। इसका मतलब क्या हो गया? ऐसे का मतलब हो जाएगा एस कैरिस, रब हो जाएगा रैबडिटीफॉर्म larva, रैबडिटीफॉर्म larva, बेचारे हो जाएगा वुचरेरिया, अब मे फाइलेरिया मतलब मे मतलब माइक्रो, मे मतलब माइक्रो, फाइलेरिया मतलब फाइलेरिया। ठीक है दोस्तों, तो ये थी सिंपल सी trick Aschelminthes के सभी लार्वे याद करने। अगर हिंदी में मजा नहीं आ रहा तो इंग्लिश में देखिए इसे कैसे याद करेंगे। Ask rub, ask rub which filaria, भगवान से पूछिए कौन सा फाइलेरिया अच्छा होता है। ठीक है ना, तो आस्क मतलब क्या हो जाएगा, तो आस्क हो जाएगा एस्केरिस, रब हो जाएगा रैबडिटिफॉर्म larva, विच हो जाएगा वुचरेरिया, फाइलेरिया हो जाएगा माइक्रो फाइलेरिया। तो दोस्तों ये थी सिंपल सी trick Aschelminthes के सभी लार्वल स्टेज याद करने की। आइए दोस्तों बात करते हैं phylum एनिलिडा के लार्वल स्टेजेस को याद करने की trick के बारे में। तो बात करते हैं phylum एनिलिडा, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछते हैं कि अर्थवर्म में कौन सा larva पाया जाता है, तो सभी बच्चे ध्यान दें अर्थवर्म में कोई larva नहीं पाया जाता। तो पहला लिख लेंगे अर्थवर्म, अर्थवर्म में नो larva, कोई larva नहीं पाया जाता, नो larva. याद करने वाली चीज है, ध्यान देने वाली चीज है कि अर्थवर्म में कोई larva नहीं पाया जाता। दूसरा होता है बच्चों नेरिस, नेरिस में पाया जाता है ट्रोकोफोर larva. कौन सा? ट्रोकोफोर larva, ट्रोकोफोर larva. ठीक है, अब इनको याद कैसे करेंगे आप लोग? आंख नाक कान वाले गले वाले डॉक्टर क्या बोलते हैं? ई एन टी। तो E N N T, E में से ई, ई का मतलब क्या हो जाएगा? अर्थवर्म, अर्थवर्म हो जाएगा। और एन का मतलब क्या हो जाएगा? नेरिस, नेरिस। फिर एन का मतलब समझ गए होंगे, नो larva, नो larva. और टी मतलब हो जाएगा ट्रोकोफोर larva, ट्रोकोफोर larva. अगर ये भी समझ में नहीं आ रहा है तो मैंने हिंदी में trick बनाई है, हिंदी देख लीजिए। हिंदी में trick है अर्थ नहीं नारी तोड़ फोड़। अगर नारी ने तोड़ फोड़ नहीं किया तो नारी का कोई अर्थ नहीं है। तो क्या लिख लेंगे? अर्थ नहीं नारी तोड़ फोड़, तोड़ फोड़। मतलब क्या हो गया इसका? अर्थ मतलब क्या हो जाएगा? अर्थवर्म, अर्थवर्म।
नहीं मतलब नो larva, कोई larva नहीं है। नारी मतलब क्या हो जाएगा? नेरिस। और तोड़ और फोड़ मतलब ट्रोकोफोर। तो दोस्तों ये थे हमारे एनलीड्स के लार्वे। आइए दोस्तों बात करते हैं phylum मोलस्का के सभी लार्वल स्टेजेस को याद करने की trick के बारे में। तो बात करते हैं phylum मोलस्का, मोलस्का, ठीक है। तो पहला larva पाया जाता है पाइला में, पहला पाया जाता है पाइला में, दूसरा पाया जाता है यूनियो में, यूनियो में, ठीक है, यूनियो में। इनकी क्लासेस क्या होती है, क्योंकि क्लासेस इंपॉर्टेंट है। तो पाइला की क्लास होती है गैस्ट्रोपोडा, तो इसकी क्लास क्या है? गैस्ट्रोपोडा, गैस्ट्रोपोडा। और इनकी क्लास क्या है? इसकी क्लास है, यूनियो की क्लास है बाइवेल्विया, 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 ठीक है ना। गैस्ट्रोपोडा मतलब बहुत ही मोटा स्ट्रक्चर होता है, फूला हुआ, और बाइवेल्विया मतलब दो स्ट्रक्चर खुलते से सूती होती, सीप होती वैसी खुलती है, तो इसको बोलते हैं बाइवेल्विया। इनके लार्वे इंपॉर्टेंट है, इनकी लार्वा स्टेज क्या होती है? पाइला की होती है विलेजर, विलेजर होती है, और इसकी होती है यूनियो होती है ग्लोचीडियम, ठीक है दोस्तों। तो ये हो गया विलेजर और ग्लोचीडियम। अब बारी आती है इनकी trick को याद करने की। तो पहला तरीका है P G V U B G. इसका मतलब क्या होता है? पी से होता है पाइला, जी से होता है गैस्ट्रोपोडा, गैस्ट्रोपोडा, और वी से होता है विलेजर, ठीक है। तो क्लास भी पता चल गई, पाइला, गैस्ट्रोपोडा और विलेजर। फिर बाद में आता है यू बी जी, आप समझ गए होंगे यू से क्या होता है? यूनियो, यूनियो, बी से होता है बाइवेल्विया, और जी से होता है ग्लोचीडियम, ग्लोचीडियम। ये हो गया। अगर ये समझ में नहीं आया तो मैंने हिंदी में एक trick बनाई है, तो आइए देख लेते हैं हिंदी वाली trick. Trick क्या है? पिला गैस विलेजर को ऊनी बाई गिलोय, मतलब गांव के आदमी को क्या हो गया, ऊनी बाई हो गई, उसे गिलोय और गैस पिलाइए, ठीक है ना। तो कैसे लिखेंगे? पिला गैस, पिला गैस किसे? विलेजर को, गांव के आदमी को, विलेजर को, उसे क्या हो गया? ऊनी बाई गिलोय हो गया है, ऊनी बाई गिलोय, ठीक है। तो क्या हो जाएगा? पिला गैस विलेजर को ऊनी बाई गिलोय। तो पिला मतलब क्या हो जाएगा? पाइला, गैस मतलब हो जाएगा गैस्ट्रोपोडा, विलेजर हो जाएगा उसका larva, को का कोई मतलब नहीं है, ऊनी का मतलब हो जाएगा यूनियो, यूनियो, बाई मतलब हो जाएगा बाई वेल्विया, बाई वेल्विया, गिलोय का मतलब हो जाएगा ग्लोचीडियम। तो दोस्तों ये थी सिंपल सी trick phylum मोलस्का के सभी लार्वल स्टेजेस को याद करने की। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। आइए दोस्तों बात करते हैं phylum आर्थ्रोपोड के सभी लार्वल स्टेज को याद करने की trick के बारे में। तो बात करते हैं आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे क्रस्टेशियंस की, फिर बात करेंगे हाउस फ्लाई की, हाउस फ्लाई की, फिर तीसरी बात करेंगे बटरफ्लाई की, बटरफ्लाई, और लास्ट में आता है हमारा प्यारा मॉस्किटो। मॉस्किटो मतलब हमारा मच्छर। अब बात करते हैं इनका जो larva क्या क्या होता है। तो क्रस्टेशियन का होता है जोया, जोया, नौपिलस, साइप्रस, सिप्रेस एंड फिलोजोमा, फिलोजोमा। और भी बहुत होते हैं, बस इतना याद कर लेंगे, इतना इंपॉर्टेंट है। जोया, नौपिलस, सिप्रेस, फिलोजोमा, ठीक है। अब हाउस फ्लाई का क्या होता है? मैगट होता है, सब जानते हैं मैगट, मैगट इसका larva होता है। बटरफ्लाई का क्या होता है? कैटरपिलर, कैटरपिलर। फिर लास्ट में मॉस्किटो क्या होता है? रिगलर, ठीक है दोस्तों। तो ये था हमारा आर्थ्रोपोडा का larva जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं इनको याद कैसे करेंगे। तो सबसे पहला तरीका हमारा अंग्रेजी वाला, जो हमें बहुत पसंद है, आपको भी पसंद आएगा। पहला क्या है? सी जोया एनसीपी। तो जोया क्या करो, देखो नेशनल कांग्रेस पार्टी को। तो सी से क्या हो जाएगा? क्रस्टेशिया, एन मतलब नौपिलस, सी मतलब साइप्रेस और पी मतलब फिलोजोमा।
फिर आगे बात करते हैं हाउस फ्लाई का मैगट, तो एच और एम, हाउस फ्लाई मैगट, ये हो जाएगा हाउस फ्लाई क्या मैगट। फिर आगे बात कर लेते हैं बीसी, बीसी मतलब बटरफ्लाई कैटरपिलर। लास्ट में आता है हमारा एम डब्ल्यू, एम और डब्ल्यू सब जानते हैं क्या हो जाएगा, मॉस्किटो और रिगलर, मॉस्किटो और रिगलर। लेकिन दोस्तों अगर आपको इंग्लिश वाला तरीका पसंद नहीं है तो मैंने हिंदी में बहुत अच्छा तरीका बनाया है। आइए दोस्तों बात करते हैं हिंदी की trick के बारे में। तो पहला तरीका है कष्ट नहीं, कष्ट नहीं, फिर सिपरी जोया, फिर सिपरी जोया। मतलब अगर जोया को कष्ट नहीं था तो क्यों सिकुड़ गई, तो कष्ट मतलब क्या हो जाएगा, क्रस्टेशियंस, ठीक है। नहीं मतलब क्या हो जाएगा, नो पिलस। फिर मतलब हो जाएगा फिलोसोमा, सिपरी मतलब हो जाएगा सिप्रिस, और जोया मतलब हो जाएगा जोया। ये था क्रस्टेशियन का larva, नॉपिलस, फिलोसोमा, सिप्रिस और जोया। अगला तरीका क्या है, घर मगर, घर मगर। घर मतलब क्या होता है, हाउस, तो हाउस फ्लाई, और मगर मैगट लगभग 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 सिमिलर साउंड करता है, तो मगर मैगट, मैगट। फिर है अगला है बटर कटर, क्या है, बटर कटर। बटर कटर मतलब क्या होता है, बटरफ्लाई, बटरफ्लाई कैटरपिलर। लास्ट है दोस्तों मशवरे, मशवरे। तो मशवरे का मतलब क्या होता है, मॉस्किटो, और कैसा larva, रिगलर larva, तो हो जाएगा मॉस्किटो रिगलर। तो ये था दोस्तों आर्थ्रोपोड के सभी लार्वल स्टेजेस। आइए दोस्तों बात करते हैं phylum Echinodermata के सभी लार्वल स्टेजेस को याद करने की trick के बारे में। तो बात करते हैं phylum Echinodermata. Echinodermata सबसे पहले हम बात करें किनमें किनमें लार्वल स्टेज होता है। तो पहला होता है स्टार फिश में होता है, स्टार फिश में होती है लार्वल स्टेज। दूसरा होलोथूरिया, होलोथूरिया में होती है। तीसरा एकाइनस, एकाइनस में होती है। चौथा है ब्रिटल स्टार में होता है, ब्रिटल स्टार में लार्वल स्टेज होता है, ठीक है ना। तो इससे पहले कभी-कभी क्या पूछ लेते हैं कि इनकी क्लासेस बताइए, क्लासेस के हिसाब से ये पूछ लेते हैं कि कौन-कौन से लार्वल स्टेज पाए जाते हैं, तो हम लिख लेते हैं क्लासेस इनके। तो इसका क्लास है एस्टेरॉइडिया, एस्टेरॉइडिया, ठीक है। इसका होलोथुरोइडिया, होलोथुरोइडिया। फिर इकाइनस का है इकनॉइडिया, इकनॉइडिया। ब्रिटल स्टार का है ओफिरोइडिया, ठीक है। अब बात आती कि कौन-कौन से लार्वे पाए जाते हैं। सबसे पहले स्टार से पाया जाता है ब्रैकियोलेरिया और बायपिन्नेरिया, बायपिन्नेरिया। फिर आगे बात करते हैं होलोथ्रोइडिया में क्या पाया जाता है, ऑरिकुलेरिया larva, ऑरिकुलेरिया। अगला है इकाइनस का, इकाइनस हो जाएगा एकाइनोप्लेटियस। लास्ट है दोस्तों ब्रिटल स्टार, इसका होता है ओफियोप्लेटियस, ठीक है दोस्तों। अब बात करते हैं इनको याद करने की trick के बारे में। तो पहली trick हिंदी में, दूसरी trick अंग्रेजी में। तो trick क्या है? trick है स्तर विपिन बड़ा हो और अच्छा अच्छी ब्राइट ऑफ प्लेट। क्या हो जाएगा? स्तर किसका? विपिन का, विपिन बड़ा हो और अच्छा अच्छी अच्छा अच्छी bright of plate, bright of plate. ठीक है, जैसे तरीका कैसे इसको डिकोड करेंगे। स्तर मतलब क्या होता है, स्तर और स्टार दोनों बराबर हैं तो स्टार फिश। Larva विपिन मतलब क्या हो जाएगा, बायपिन्नेरिया। अब बड़ा मतलब ब्रैक्यूलेरिया, ब्रैक्यूलेरिया। फिर हो से क्या हो जाएगा, होलोथ्यूरिया, होलोथ्यूरिया। और से क्या हो जाएगा, ऑरिकुलेरिया। फिर अच्छा का मतलब क्या हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा इकाइनस, इकाइनस। अच्छी का इकाइनोप्लेटियस। ब्राइट क्या हो जाएगा, ब्रिटल स्टार, ब्रिटल स्टार। और ऑफ प्लेट का क्या हो जाएगा, ऑफियोप्लेटियस। ऑफ मतलब ऑफियो, प्लेट मतलब प्लेटियस। तो ये था तरीका हिंदी में सभी larva स्टेज याद करने का। अब बारी आती है इंग्लिश की। तो आइए बात करते हैं इंग्लिश में trick के बारे में। तो इंग्लिश trick बहुत ही आसान है। क्या, star star brack bi, star star brack bi. तो स्टार मतलब स्टार फिश, स्टार मतलब एस्टेरॉइडिया, ब्रैक मतलब ब्रैक्युलेरिया, बाय मतलब बायपिनेरिया। क्या हो गया, स्टार स्टार ब्रैक बाय। फिर क्या याद करेंगे, हॉल हॉल औरी, हॉल हॉल औरी। तो हॉल औरी मतलब क्या, होलोथ्रोइडिया, होलोथ्यूरिया, होलोथ्रोइडिया और ऑरिकुलेरिया। तो हॉल हॉल औरी। फिर बात करेंगे अगला क्या हो जाएगा, एकी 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 प्लेट, एकी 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 प्लेट।
एकी मतलब क्या हो जाएगा? एकाइनस, एकी मतलब एकिनॉइडिया, तो उसके बाद एकी प्लेट मतलब एकाइनोप्लेटियस, तो एकी प्लेट हो जाएगा। फिर आखिरी मतलब ब्रिट, ब्रिटल स्टार वाला, तो ब्रिट ओफी ओफी प्लेट क्या हो जाएगा? ब्रिट ओफी, ब्रिट ओफी ओफी प्लेट। तो इसका मतलब क्या? ब्रिट मतलब ब्रिटल स्टार, ओफी मतलब ओफिरोडिया, ओफी प्लेट मतलब ओफी प्लेटियस। तो दोस्तों ये थी सिंपल सी trick Echinodermata के सभी लार्वल स्टेजेस को याद करने। आइए दोस्तों बात करते हैं हेमी कॉर्डेटा और कॉर्डेटा के लार्वल स्टेजेस को याद करने की trick के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं हेमी कॉर्डेटा के बारे में, ठीक है। सबसे पहले बात करें हेमी कॉर्डेटा, उसका एग्जाम्पल क्या है? बेलेनोग्लॉसस, उसको बोलते हैं टंग वर्म, टंग वर्म, ठीक है ना। तो इसका larva होता है दोस्तों टॉर्नेरिया, टॉर्नेरिया, ठीक है। तो तरीका कैसे याद करेंगे? बेलन से जीभ टर्न हो जाती है, ठीक है ना। तो बेलन से, बेलन जब दिखता है ना तो अपने आप जबान क्या होती है? टेढ़ी हो जाती है। बेलन से टंग क्या हो जाती है? टर्न हो जाती है, ठीक है ना। तो बेलन जब कोई दिखाता है तब अपने आप जबान जो सीधी होती है वो टेढ़ी हो जाती है। तो क्या हो जाएगा? बेलन मतलब बेलेनोग्लॉसस, टंग मतलब टंग वर्म, टर्न मतलब टॉर्नेरिया। ये था दोस्तों हेमी कॉर्डेटा का लार्वल स्टेज। अब बात करते हैं कॉर्डेटा का लार्वल स्टेज के बारे में। आइए दोस्तों बात करते हैं लार्वल स्टेज ऑफ कॉर्डेट्स के बारे में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट। तो बात करते हैं कॉर्डेटा के लार्वल स्टेजेस के बारे में। तो सबसे पहले हम याद करते हैं, जब भी लार्वल स्टेज की बारी है तो हम याद करते हैं किसको? मेढक चाचा को। तो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट कौन है? फ्रॉग। पहला कॉर्डेट कौन है? फ्रॉग है। दूसरा किसके बारे में बात करते हैं? दूसरा है हमारा पेट्रोमाइजन, जिसे दूसरा नाम हमने दिया उसे क्या बोलते हैं? लैम्प्रे। क्या बोलते हैं? लैम्प्रे। तीसरा है दोस्तों, तीसरा है एम्बाइस्टोमा, इसे बोलते हैं tiger salamander, tiger salamander, tiger salamander. और चौथा है दोस्तों हर्डमैनिया, हर्डमैनिया। ये हो गए हमारे सारे के सारे ऐसे एनिमल्स जिनका हमें क्या याद करना है, जिनका हमें लार्वल स्टेज याद करना है। तो आइए बात कर लेते हैं लार्वल स्टेज पे। सबसे पहले फ्रॉग का होता है, सभी बच्चे जानते हैं क्या होता है, टैडपोल, टैडपोल होता है। पेट्रोमाइजन लैम्प्रे क्या होता है, एमोसीट larva होता है, एमोसीट, एमोसीट। उसके बाद एम्बाइस्टोमा का होता है एक्सोलोटल larva, एक्सोलोटल। और लास्ट में हर्डमेनिया होता है एसिडियन टेडपोल, एसिडियन टेडपोल। तो ध्यान देंगे दोस्तों कि ऊपर भी टेडपोल है, नीचे भी टेडपोल है, तो हर्डमेनिया वाला टेडपोल एसी में रहता है, तो इसलिए याद करेंगे एसिडियन, एसी वाला टेडपोल है, ठीक है ना। ऊपर सिंपल टेडपोल, यहाँ पर एसिडियन टेडपोल। अब बात करके इसको trick कैसे याद करेंगे, तो trick बहुत ही सिंपल है। फ्रॉग का होगा टेडपोल, सभी जानते हैं, इसमें कुछ नहीं बताएंगे। फ्रॉग का है टेडपोल पहला। दूसरा कैसे याद करेंगे, दूसरा पेट्रोमाइजन लैम्प्रे एमोसीट, तो क्या हो जाएगा पेट्रोल ले अम्मा, क्या हो जाएगा पेट्रोमाइजन मतलब पेट्रोल, ले मतलब लैम्प्रे और अम्मा मतलब एमोसीट। कैसे कर लेंगे, पेट्रोल मतलब क्या हो जाएगा पेट्रोमाइजन, पेट्रोमाइजन, ले मतलब लैम्प्रे और एमोसीट मतलब अम्मा। अगला दोस्तों तीसरा नंबर है एम्बाइस्टोमा टाइगर सैलमेंडर एक्सोलोटर, तो क्या हो जाएगा अम्बे माता तेरा टाइगर लोटे, तो अम्बे, अम्बे का टाइगर क्या होता है, अम्बे का टाइगर क्या करे, लोटे, लोट पोट करे, है ना। तो क्या हो जाएगा अम्बे मतलब एम्बाइस्टोमा का का कोई मतलब नहीं है, टाइगर होगा टाइगर सैलमेंडर, लोटे मतलब एक्सोलोटल, एक्सोलोटल। लास्ट है दोस्तों हर्डमेनिया एसिडियन टेडपोल, तो क्या हो जाएगा हार्ड, हार्ड एसी टेडपोल, मतलब टेडपोल का एसी कैसा होना चाहिए, हार्ड होना चाहिए। तो हार्ड मतलब क्या हो जाएगा हर्डमेनिया, एसी मतलब एसीडियन टेडपोल हो जाएगा टेडपोल, एसीडियन टेडपोल। तो दोस्तों ये था हमारा सिंपल सा trick सभी के सभी कॉर्डेट के larva को याद करने का। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर ये trick आपको पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को like करें, share करें, subscribe करें, ढेर सारा प्यार दें। कोई भी trick बना रही हो तो कमेंट बॉक्स पर कमेंट करें, कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो कमेंट बॉक्स पर कमेंट करें। Thank you.